हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel study for ITI में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में ITI से रिलेटेड आप लोगों के जो कमेंट है दोस्तों, इंपॉर्टेंट कमेंट जो हमें क्वेश्चंस मिले हैं उसका आज मैं जवाब देने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप कमेंट देख पा रहे हैं कि कुछ मेरे प्यारे भाइयों ने कमेंट किया है, ठीक है, जिनको प्रॉब्लम है। जैसे कि आप इनका कमेंट देख लीजिए, इन्होंने कहा है कि मैं एक नंबर से फेल था और मैंने ऑनलाइन फ़ीस जमा कर दी है, क्या मेरा रिजल्ट आएगा? और ये भाई ने कमेंट किया है कि ITI फिटर करने के बाद कौन कौन सी एग्ज़ाम होती है जिसमें सिलेबस ITI का आता है, तो इनका भी जवाब देने वाला हूँ। और सर मेरा ईडी में बैक लग गया है, एग्ज़ाम कब तक होगा, ठीक है, और new result कब तक update hoga, मतलब इनका कहना है कि जो ग्रेस मार्क मिला है उसका रिजल्ट कब तक अपलोड होगा। और ये भाई कह रहे हैं कि सर इंजीनियरिंग ड्राइंग में भी ग्रेस मिलना चाहिए, प्लीज़ डिजिटल से कुछ करवाइए सर। तो आज मैं इन सारे कमेंट का जवाब देने वाला हूं दोस्तों, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि कल हमने कम्युनिटी टैब में एक पोस्ट किया था हमने कि दोस्तों कल संडे है, ITI संबंधित या ITI exam संबंधित कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट जरूर कर दीजिए, मैं आपके सभी कमेंट को उत्तर देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों आज मैं उसी कमेंट का क्या कहते हैं जवाब देने वाला हूं दोस्तों, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग कम्प्लीटली जरूर देखिएगा क्योंकि मैं सबके बारे में डिटेल से चर्चा करूंगा, ठीक है दोस्तों, और आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study for ITI को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनके मन में भी अगर कोई ऐसा डाउट है तो क्लियर हो जाए। तो चलिए मैं पहले एक एक करके सभी भाइयों का जवाब देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो पहला जवाब इनका दे देते हैं, ये हमारे जितेंद्र कुमार, ठीक है, जितेंद्र कुमार नाम है, इन्होंने कमेंट किया है सर मेरा ईडी में बैक लग गया है, एग्ज़ाम कब तक होगा? तो भाई आप जानते हैं कि जिनका मतलब 2019 सेशन है, ठीक है, 2019-21 सेशन है, 2 ईयर का ट्रेड है, ठीक है दोस्तों, या फिर 2019-20 वन ईयर का ट्रेड, या फिर 2018, ठीक है, 18-20 या 18-19 वाले जो भी ट्रेड हैं दोस्तों, उनका एग्ज़ाम 8 मार्च से होने वाला है, ठीक है, 8 मार्च से, 8 मार्च से एग्ज़ाम उनका होने वाला है प्रैक्टिकल और, ठीक है, प्रैक्टिकल का। और ईडी का जो एग्ज़ाम है वो 12 मार्च को होगा, ठीक है, 12 मार्च को होगा। और कौन कौन से सेशन है एक बार आप लोग फिर से सुन लीजिए, 2019-21, ठीक है, या 19-20 और 2018, ठीक है, 18-20 या 18-19, ठीक है। और अगर भाई आपका क्या कहते हैं कि अभी बैक लगा है, ठीक है, 2020 से बाईस सेशन है अगर आपका और आपका अभी बैक लगा है तो भाई अभी बैक वालों का एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि जिनका 2020-22 सेशन है या 2020-21 सेशन है उनका रेगुलर एग्जाम हो रहा है, ठीक है। उनका क्या हो रहा है, रेगुलर एग्जाम हो रहा है, ठीक है। उनका बैक का एग्जाम अभी नहीं हो रहा है। जिनका छूट गया था एग्जाम, ठीक है, या जो नहीं दे पाए थे किसी कारणवश, उनका एग्जाम जिनका सेशन है 2020-22 उनका एग्जाम होने वाला है, ठीक है। और रही बात अगर आप 2019-21 के बैच के मतलब स्टूडेंट है या फिर 2018-20 के, ठीक है, छात्र हैं, तो आपका बैक एग्जाम होने वाला है 12 मार्च से, ठीक है, इंजीनियरिंग ड्राइंग का, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अभी एक लेटर आपको दिखा देते हैं, उससे समझ में आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये लेटर आप देख लीजिए, इसमें साफ-साफ कहा गया है ना, ये देखिए जो छूट गए थे, ठीक है, या जो किसी कारणवश एग्जाम नहीं दे पाए थे 18-19, 18-20, उनका फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का बैक का एग्जाम होने वाला है, बैक लगा होगा। और 2019-20, 19-21, ठीक है, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर उनका भी एग्जाम होने वाला है, लेकिन रेगुलर ट्रेनीज एनुअल सिस्टम, ठीक है। 2020-21 का बैच है आपका या 20-22 का बैच है, ठीक है, तो आपका केवल फर्स्ट ईयर का एग्जाम होने वाला है, वो भी रेगुलर का, ठीक है। फर्स्ट ईयर का एग्जाम होगा केवल रेगुलर का, ठीक है, आपका बैक एग्जाम अभी नहीं होने वाला है। तो I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। चलते हैं दूसरे कमेंट की ओर। जो दूसरा कमेंट है वो स्मार्ट क्लासेस नाम करके एक भाई ने किया है। इन्होंने कमेंट किया है कि सेशन 2019-21 सेकेंड ईयर का सीबीटी एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है भाई। तो सीबीटी एग्ज़ाम के लिए आप देख लीजिए, इसी नोटिस में लिखा हुआ है सीबीटी एग्ज़ाम के लिए, ये देखिए CBT exam of supplementary annual system and left over, मतलब जो छूट गए थे trainees will be announce shortly, मतलब जल्द ही जारी होने वाला है, ठीक है। सीबीटी एग्जाम की नोटिफिकेशन भी जल्द ही आने वाली है, ठीक है। इस लेटर में साफ-साफ कहा गया था, ठीक है। जिनका बैक लग गया है या जिनका छूट गया है एग्जाम, सीबीटी एग्जाम 2019, ठीक है, ये सभी जो सन दिए हैं इनका एग्जाम जल्द ही सीबीटी एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। तो जब भी कोई ऑफिशियल जानकारी आएगी तो हम आपको बता देंगे, ठीक है दोस्तों, अपने चैनल के माध्यम से। तो अभी सीबीटी एग्जाम जहाँ तक की है, जैसे कि ये अभी जो 8 मार्च से आप लोगों का एग्जाम होने वाला है, ये जैसे ही ख़त्म हो जाएगा 12 तारीख के बाद, उसके बाद जल्द ही कोई नोटिफिकेशन सीबीटी एग्जाम के लिए भी आ जाएगा, इसलिए आप लोग अपनी तैयारी करते रहें, ठीक है। तो I hope आपका भी डाउट क्लियर हो गया होगा। चलते हैं दूसरे कमेंट की ओर। आ, दूसरा, दूसरा कमेंट है हमारा, हाँ, तो ये ये है जय किशन शर्मा भाई ने, ठीक है। तो इनका कमेंट है कि ITI फिटर करने के बाद कौन-कौन सी एग्ज़ाम होती है जिसमें सिलेबस ITI का आता है, ठीक है। तो भाई चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि ITI आप फिटर से कर लिए हो या इलेक्ट्रीशियन कर लिए हो, ठीक है, या और भी सारे ट्रेड हैं, अगर आप कर लिए हो तो आपसे टेक्निकल जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में वो कौन-कौन से एग्जाम्स होते हैं। तो पहले भाई मैं आपको बताना चाहूँगा कि रेलवे का कोई भी एग्ज़ाम हो, ठीक है, टेक्निकल, ठीक है, जैसे एएलपी वगैरह हो गया, ठीक है, तो उसमें क्या कहते हैं कि आपके ITI से संबंधित क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है भाई। लोको पायलट हो गया, ठीक है, ग्रुप डी हो गया, ठीक है, उसमें आपका पूछे जाएंगे, ठीक है। और भी कुछ क्या कहते हैं कि वैकेंसीज हैं जिसमें ITI फिटर के फिटर से की हो या किसी भी ट्रेड की हो तो उन, उनका ट्रेड थ्योरी का क्वेश्चन उसमें पूछा जाता है। सबसे पहले जैसे कि आप सीटीआई की बात कर लीजिए, ठीक है, सीटीआई की, सीटीआई में क्या होता है दोस्तों कि आपका सत्तर परसेंट जो एंट्रेंस एग्जाम होता है, जो लोग सीटीआई करने वाले होंगे उन, उनके लिए इंपॉर्टेंट है, सुन लीजिए कि आपका पचहत्तर परसेंट क्वेश्चन जो होता है वो आपका टेक्निकल रहता है और पच्चीस परसेंट नॉन टेक्निकल रहता है, जिसमें क्या कहते हैं कि रीजनिंग, ठीक है, जीएस या मैथ वगैरह पूछे जाते हैं। इसी तरह से कुछ और भी सरकारी वैकेंसी है जिसमें आपके टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आइए आपका भी देख लेते हैं। तो ये सभी जो दिया है भाई, इस सभी में आपके टेक्निकल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है, जैसे कि आरआरबी, एलपी टेक, ठीक है, RRB, JE, SSC, metro JE, SSC, ठीक है, टेक्निकल, ठीक है, डीएमआरसी, एलएमआरसी, ठीक है, ठीक है, इस सब में स्टेट जेई टेक्निकल में या पावर जनरेटर, ठीक है, सेल, गेल, भेल, ये इंडिया की महानवरत्न कंपनी में से एक है, सेल, भेल, एनटीपीसी, ठीक है, इन सभी की तैयारी अगर आप करेंगे तो इसमें क्या कहते हैं कि आपसे ITI से रिलेटेड जिस भी ट्रेड से आप किए हैं तो उससे भी क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके लिए कौन सी बुक वगैरह पढ़नी है तो इसके बारे में भी मैं कभी एक अलग वीडियो बना के आपको बता दूंगा कि कौन सी बुक आपके लिए बेस्ट रहेगी, ठीक है, आगे की तैयारी के लिए। तो भाई आपका भी डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो चलिए अब दूसरा डाउट देख लेते हैं। सर ग्रेस मार्क रिजल्ट कब तक update होगा, ठीक है, कृष्णा भजन नाम से एक भाई हैं, उन्होंने कमेंट किया है, सर ग्रेस मार्क कब तक update होगा। तो भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ जो ग्रेस मार्क है वो पंद्रह मार्च तक डीजीटी ने कहा है कि update हो जाएगा। अब ज़रूरी नहीं है कि सभी का एक साथ update हो जाए, है ना भाई, क्योंकि लोड पड़ जाता है, फिर कभी कभी रिजल्ट गलत होने के चांस हो जाते हैं, इसलिए पंद्रह मार्च से तो update होगा ये तो तय है, लेकिन धीरे धीरे होगा, ठीक है। पंद्रह सत्रह मार्च तक I hope कि सबका रिजल्ट जो है update कर दिया जाएगा, ठीक है भाई। और कमेंट दूसरा है भाई कि new result कब तक update होगा, तो भाई अभी मैंने आपको बताया, ठीक है, कि अविनाश नागर का सवाल है भाई कि new result कब तक update होगा। इनका भी यही कहना है कि जो ग्रेस मार्क मिला है या जो रिजल्ट आया वो कब तक update होगा, तो भाई पंद्रह मार्च तक रिजल्ट update हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग वेट कीजिए और धीरे धीरे रिजल्ट जो है update होगा, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, आपका भी रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई का, वो है रोमन ठाकुर का, ठीक है। इन्होंने कमेंट किया है, सर इंजन ड्राइंग में भी ग्रेस मिलना चाहिए, सर प्लीज़ डिजिटल से कुछ करवाएं सर। तो भाई मैं आपको यहाँ बता देना चाहता हूँ कि इंजन ड्राइंग में पहले ही इन्होंने कर दिया है, कोई ग्रेस मार्क नहीं देने वाले, ठीक है। वैसे अभी भी डाउट है, दे भी सकते हैं, ठीक है। तो जैसा ही कोई नोटिफिकेशन आएगा हम आपको बता देंगे, लेकिन हम आपसे बताना चाहते हैं कि इन्होंने जब प्रमोट किया था तो कहा था कि इंजन ड्राइंग में आपको क्या कहते हैं कि पास होना चाहिए, ठीक है। इंजन ड्राइंग में आपको पास होना चाहिए तभी हम आपको प्रमोट करेंगे, ठीक है। लेटर में साफ साफ लिखा था, ठीक है भाई। तो अगर आप इंजन ड्राइंग और ट्रेड प्रैक्टिकल में फेल हो जाते हैं तो आपको किसी भी मतलब पास या प्रमोट नहीं किया जाएगा और आपको क्या कहते हैं कि आपका पेपर लिया जाएगा, है ना भाई। तो इस मद्देनज़र अगर देखा जाए तो इंजन ड्राइंग में वैसे ग्रेस मार्क नहीं मिलने का चांस है, ठीक है। तो आप पेपर के लिए रेडी रहिए, लेकिन अभी आपको पेपर क्या है कि नहीं होगा। अगर आपका क्या कहते हैं कि इंजीनियरिंग ड्राइंग में बैक लगा है, आप दो हज़ार बीस इक्कीस या बीस बाईस के स्टूडेंट हैं, ठीक है, सेशन के, तो आपका क्या कहते हैं कि अभी एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, बैक वालों का बाद में होगा, ठीक है। ये सेशन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, दो हज़ार बीस इक्कीस सेशन के। फिर भी अगर कोई नोटिफिकेशन आता है कि ग्रेस मार्क को लेकर इंजीनियरिंग ड्राइंग में, तो मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से बता दूंगा, ठीक है भाई। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। बात चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और सबसे बड़ी बात कि आप हमारे टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जिनका भी एग्जाम होने वाला है कि जैसे कि आठ मार्च से एग्जाम होने वाला है ना, और इंजीनियरिंग ड्राइंग का बारह मार्च को है, तो टेलीग्राम आप हमारा ज्वाइन कर लीजिए। उसमें सेकेंड ईयर का क्या कहते हैं कि इंजीनियरिंग ड्राइंग का मैंने पीडीएफ सेंड कर दिया, फ्री हैंड स्केचिंग से संबंधित है, उसमें आप फाइल्स में जाके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। मॉडल पेपर भी है ड्राइंग वगैरह के, आप देख लीजिएगा उसमें, और फर्स्ट ईयर का भी है, ठीक है, फ्री हैंड से संबंधित, ठीक है। और हमारे चैनल पे आप विजिट कर सकते हैं, वहाँ हमने जैसे कि प्रोजेक्शन समझाया कि थर्ड अंडर प्रोजेक्शन में सिंबल कैसे बनेगा, ठीक है, इंजीनियरिंग ड्राइंग का, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पे भी विजिट करके देख सकते हैं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और नेक्स्ट भाई सवाल है अभिषेक कुमार सिंह का कि मैं एक नंबर से फेल था और मैंने ऑनलाइन फ़ीस जमा कर दी, क्या मेरा रिजल्ट आएगा या दोबारा पेपर होगा? भाई अगर आपका जो रिजल्ट है, ठीक है, अभी आया है, ठीक है, अट्ठाईस फरवरी को अभी आपका रिजल्ट जारी हुआ है, ठीक है, ठीक है, चाहे आप दो हज़ार उन्नीस के हो, ठीक है, उन्नीस इक्कीस बैच हो आपका, ठीक है, तो आपको क्या कहते हैं भाई कि ग्रेस मार्क मिल जाएगा, ठीक है। अट्ठाईस फरवरी को आपका रिजल्ट जारी हुआ है, ठीक है, तो आपको क्या कहते हैं ग्रेस मार्क मिल जाएगा। आप ऑनलाइन फ़ीस जमा कर दी, ये हम कुछ समझ नहीं पा रहे हैं दोस्तों कि अभी तो ऑनलाइन फ़ीस जमा नहीं हो रहा है, फिर आपने कहाँ से जमा कर दिया है ना। तो अगर आपका बैच क्या कहते हैं दो हज़ार उन्नीस इक्कीस है, तो भाई आपको क्या कहते हैं ग्रेस मार्क मिल सकता है। जैसे कि आपको एक नोटिफिकेशन दिखा देते हैं, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, आप पढ़ सकते हैं कि रेगुलर बैचेस, ठीक है, सेशन 2019-21 की बात कर रहा है, सेकेंड ईयर ट्रेड और one year six month trade of session 2020-21। तो जिनका भी रिजल्ट अभी 28 फरवरी को जारी हुआ है या उसके बाद नहीं फरवरी मंथ में जारी हुआ है, तो उन लोगों को ये एक मुफ्त छूट दी जा रही है इसकी मदद से, ठीक है। तो इसमें क्या कहा गया है कि अगर आप ट्रेड थ्योरी में 24 से 32 नंबर तक पाए हैं तो आपको फिटर थ्योरी में 33 नंबर दे के पास कर दिया जाएगा। वही वर्कशॉप कैलकुलेशन का भी नियम क्या है कि अगर आप 12 से 16 नंबर पाएँ तो आपको 17 नंबर देकर पास कर दिया जाएगा। वही एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में भी करा है, ठीक है। तो अगर आपका सेशन 2019-21 है या 20-21 है दोस्तों, तो ठीक है, तो आपको क्या कहते हैं ग्रेस मार्क मिल जाएगा, ठीक है। तो I hope दोस्तों कि आपका भी डाउट क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। हम आपके डाउट को क्लियर करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही था। I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है। और कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद भाई आप लोगों का, कि आप लोगों ने क्वेश्चंस पूछा, ठीक है। अगर भाई अभी भी आप लोगों का कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। हम आपको जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे, ठीक है, आपको डाउट क्लियर हो गया होगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो आप हमारे चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे हम जब भी कोई नया वीडियो लाते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। और टेलीग्राम आप हमारा जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। और इंजीनियरिंग ड्राइंग की तैयारी के लिए भी आप हमारा डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, उसमें लिंक दिया हुआ है, वो वीडियो आप लोग जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।